इसका आशे होता है किसका, जब इसका आशे किसका होता है, तब यह इंटरागेटिव प्रोनाउन होता है, और यह प्रोनाउन ब्यक्ति और वस्तु दोनों के लिए प्रियोग में आता है, और जब इसका आर्थ जिसका होना सुरू होता है, तब यह रिलेक्टिव प्रोनाउन बन जाता है, तब यह वाक्य को जोड़ता है, और इसका आशे हो जाता है जिसका, जिसके, जिसकी, और जब यह प्रश्नवाचक वाक्यों में प्रयुक्त होता है, तब यह होता है इंटरा creative pronoun प्रश्ण वाचक सरुनाम और ध्यान देने बानी बात है कि who's singular भी है और plural भी है प्रश्ण वाचक सरुनाम के दोर पर अगर आप इसे देखेंगे तो यह singular भी है और plural भी है example यह किस की किताब है who's is this book? यहां पर who's singular है इसलिए इसके बाद क्लिया रही है is who's is this book? यह किताबें किस की हैं? who's are these books? अब यहां पर who's plural हो गया you get that? who's singular भी है और plural भी है who's is this? यह किस की है? who's is this? यहां पर who's singular है इसलिए is who's worth is? यह किन की थी who's worth is? यहां पर who's plural है इसलिए हमने plural verb वर्ब का प्रियो किया you get that? अब इसी को आब रिलेटिव प्राउं करूपर देख लें my friend my friend who's father jinke pita my friend who's father is an army officer lives in Nainitaal मेरा मित्र जिनके पिता एक सेना के अधिकारी है Nainitaal में रहता है तो यहां पर who's relative pronoun के तोर पर प्रियुक्त हुआ और इसका आशे हो गया जिसका जिसकी जिसके जिनके आदि तो यह relative pronoun के तोर पर भी प्रियुक्त होता है कौन who's और तब इसका आशे हो जाता है जिसका जिसके जिसकी जिनके आदि बस दब्वाई एक अवरुधारन ले लिए दब्वाई whose brain is so sharp the boy whose brain is so sharp top the merit list ललका जिसका दिमाग बहुत तेज है उसने वरीता सूची में top किया उसने वरीता सूची में top किया दब्वाई whose mind is so sharp top the merit list तो यहाँ पर यहाँ पर whose का आश्य क्या हुआ जिसका तो relative pronoun के तोर पर whose का प्रयोग और integrative pronoun के तोर पर whose का प्रयोग मैंने आपको समझाया और शारांशतर एक बार पुना बता दूँ कि whose व्यक्ति और वस्ट दोनों के लिए आता है और तब यह singular भी होता है और plural भी होता है और जब whose relative pronoun हम इनके रूपे काम करना शुरू कर देता है वाकिको जोडने का प्रयाश करना शुरू कर देता है तब यह अपना अर्थ किसका किसके किसकी से जिसका जिसके जिसकी में बदल जाता है इसका अर्थ उसका जब यह relative pronoun बन जाता है Thank you